नमस्कार दोस्तों मैं आपके साथ हविशेक आज हम बात करेंगे एक ऐसी परिशानी के बारे में जो धीरे धीरे समाज में बढ़ती जा रही है और इसके शिकार जो पहले बुढ़ापे में होते थे आज उसने यूबा वर्ग को अपने चपेट में लेना शुरू कर दिया है और अगर वो एक बार लग जाए तो जीना हराम कर देती है उस बिमारी का नाम है शाइटिका आपको भी जानते होगे कि शाइटिका के बारे में ये बहुत ही खतरनाग बिमारी होती है शाइटिका का इलाज बहुत ही कठिन और महगा होता है जो आम लोग करबाने में असमर तो चलिए आज जानते हैं इस परेशानी के सभी पहलू को गहराई से कि आखिरकार ये बिमारी कैसे फैलती है और साथ ही जानते हैं कि बिमारी से कैसे बचे वो भी आसान और घरेलू उपायों के द्वारा आज कल की भाग दोड भरी जिन्दगी में ऐसे दर्द स्वाभाविक हैं जिनका उपचार भी समय रहते बहुत जरूरी हैं और उपचार के मामले में हमने आज तक मेडिकल साइंस को खूब आजमाया परन्तु फिर भी ये समस्या निरंतर बढ़ती जा रही है आज हमें एक ऐसे अल्टरनेट के जरूरत है जो बिना दवा बिना इंजक्शन और बिना सरजरी के हमारे समस्याओं को मिटा सके और वो कॉंसेप्ट हमारे बीच में हैं उससे पहले हम जानते हैं कि आखेर ये बि जिरू डंड नसों से होकर पैरों की नसों मास्पेशियों में तेज दर्द कंपन धंजनाहर्ट करेंड की तरह मैसूस होने वाला रोग स्ट्राइटिका कहलाता है स्ट्राइटिका सर्दियों ठंड मौसब में ज्यादा तंग करती है दरसल स्ट्राइटिका खुद में बीमारी नहीं है बलकि बीमारियों के लक्षण है स्ट्राइटिका हमारे शरीर में मौजूद एक नर्व का काम है जो हमारे शरीर की सबसे बड़ी नर्व है यह हमारे कमर के लुम्बर पार्ट के L3, L4 से निकलती है और कमर से लेकर पैर के तलवे तक होती है साइटिका का दर्द खास रूप से कमर से लेकर जांग की पिछले हिस्सों में होता है गुटने के नीचे उतर जाता है और साइटिका गरस अधिकतर लोगों की आयू 30 साल से 50 साल की बीच में होती है साइटिका कमर दर्द का खास पहचान चिन है जो साइटिक नस के यानि लुम्बेगो पास रहता है और पैर में फैलता है आम तोर पर यह एक तरफ होता है और आस पास इस्पाइन के भीतरी डिस्क के बाहर उभराने पर नस में तनाव का कारण बनता है हम जाते हैं कि साइटिका की समस्या कैसे होती है इस समस्या बढ़ती उम्ब के साथ शुरू होने लगती है हमारा लुम्बर पार्ट हमारी स्पाइन से अधिक बाहर निकला होता है जिसके कारण सबसे अधिक परेशानी भी इसी पार्ट में होती है यह परेशानी शुरुवात में कमर्क में हलके दर्द से शुरू होती है और धीरे धीरे बढ़ती रहती है इस परेशानी के कारण हम पैरों के उंगलियों भी नहीं हिला सकती है यहां तक की चलना भी मुश्किल हो जाता है और बहुत तेज दर्द होता है इस नर्व का मुख्यकार होता है हमारे ब्रेंज से मिलने वाले मैसेज या संकीत को पूरे पैर में पहुँचाना लेकिन हमारी आजपल की अन्यमीत जीवन शहली तथा उठने बैठने के गलत तरीकों के कारण हमारे कमर से लेकर पैर तक बहुत अधिक दर्थ होता है स्राइटिक दर्थ मंदे से लेकर अत्यांत दर्थ यूग और कुछ दिनों से लेकर कुछ महीनों तक हो सकता है यदि 6-7 से अधिक चलना है तो इसे लगतार स्राइटिका वाना जाता है यानि क्रोनिक है स्राइटिका के लक्षण क्या है कमर में हलका दर्द होना, पैरों में सुन्पन होना, पैरों में दर्द होना, पीठ का दर्द जो की सामान पीठ दर्द से अलग होता है कमर के कूल हो और जान के पिछले हिस्सों में लगातार दर्द रहना छींकने, खासने और हसने और पीछे की तरफ जुक कर लंबे समय तक खड़े या बैठे रहने पर दर्द रहना यह कुछ सामान लक्षण स्ट्राइटिका से हैं और यह पीडित ब्यक्ति देखने को अक्सर मिलता है अगर उपरोग लक्षण आपको शरीर में देखने को मिले या शरीर में आसहज बदलाव महसूस हो तो तूरंद इसकी जाज करवाएं क्योंकि कहीं न कहीं यह स्ट्राइटिका नर्व में गड़ बड़ाहट के संद्रीथ है श्राइटिका से संबंधित आहिर्विज्ञान ची किस्सा में कुछ टेश्ट उपलब्द हैं जैसे एक्सरी सीटी स्कैन एमर आई लुंबर मोविटी एसेंज्मेंट इस टेस्ट के द्वारा आप अपनी स्ट्राइटिका नर्व की कर्रंट स्टेटस को जान सकती हैं और आप यह समझ सकते हैं कि आखिर कौन सी समस्या है स्ट्राइटिका क्या काम करती है जैसा कि हमने जाना कि यह हमारी शेरीर की सबसे लंबी नर्व होती है इसका काम होता है लुंबर और सकुरम के सभी पार्ट्स तक बलड और मैसेचिंग का प्रभाव करना अगर इस नर्व में दिक्कत आती है तो इसके कमर के नीचे की सभी अंगों पर गहरा प्रभाव पड़ता है और उनमें कैजविलिटी की संभावनाएं ज्यादा रहती है अब जानते हैं कि मेडिकल साइन्स और एमस के स्ट्राइटिक इलाज क्या है स्ट्राइटिका से समधित परेशानियों को लेकर जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो पहले हमें दर्द निवारक दबाएं यानि पीन की लड़ देते हैं जैसे सिटी टैबलेट दे देते हैं अगर फिर भी आराम ना हो तो दबाओं की डोज को बढ़ाया जाता है और अगर फिर भी आराम ना मिले तो डॉक्टर सीधे लुंबर पाड की एल और फोर एल फाइब डिस्क का ऑपरेशन कर देता है जो और भी भयानक कंडेट को बलावा देता है यानि अगर मैं कहूं कि यह इलाज का सही तरीका नहीं है तो गलत नहीं होगा स्ट्राइटिका रो रोग ठीक करने में कार्गो हाइडरेट कैल्शियम एंटि ऑक्सिडेंट एंटिबाइटेक एंटि सेप्टेक एंटि एंसेंगलमेंटरी बिटामिन ए बिटामिन सी बिटामिन बी कमपैक्स पोटेंशियम मैंगनेशियम प्रोटीन वसा आयरन फॉलिक एसिड जिंक कॉफर ये सभी योगिक और तत्यों कमिशनल सहायक होते हैं और रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ाने रक्त को संचार करने या तीब्रकती से संचार करने रक्त संचार में सुचारू करके साटिका दर्द नश्ठ करने में सक्षम पाए गए हैं कई लोग स्राइटिका होने पर करेंट जटके इत्याज लगवाते हैं जो की फूंड रोप से फायदे बंद नहीं हैं स्राइटिका का दर्द लंबा चलने पर पैर शरीर अंग उसका पंग होना चलने फिरने में असहायता लकवा ये सभी कारण हो सकते हैं तो अगर आप भी इस रोप से पीडित है या आपके जान पाचान या कोई रात रिस्तेदार या पडोस का है तो आप उसको ये उपाय बताए और ओफरेशन के लिए बिल्कुल ना करें क्योंकि ओफरेशन और ज़्यादा दुखमाई होता है और इसका कोई इलाज भी संभ हो नहीं है तो आपरेशन करने से अच्छा इसका हम अल्टरनेट उप्चार निकालें कुछ घरेलू कुछ आयरवेदिक और कुछ कि किसी और माध्यम से का अल्टरनेट बेक्न माध्यम से घरेशन कुछ अल्टरनेटेंげप्शा आपरेशन के चारेशन के साएलेशन के अजब वाभबपशन के यह जब आपरेशन के लिए बगश प्सक्पारेशन के अज़ेशन स्ट्राइडिकर नर्व से जब तनाव या दबाव आता है तो उसमें टॉक्सिन और गंदगी इकठा हो जाती है वो हमारे लिए परिशानी पैदा करती है ये दर्द आम होता जा रहा है और अब इसने युबाओं को भी अपने चपेट में लेना शुरू कर दिया है आज की बाभाग दोर भरी जिंदगी में ऐसे दर्द स्वभाविक है तो इनका उपचार भी समय रहते बहुत जरूरी है और उपचार के मामले में हमने आज तक मेडिकल साइन्स को खूब आजवाया परन्तो फिर भी ये समस्या निरंतर बढ़ती जा रही है आज हमें एक ऐस अल्टरनेट की जरूरत है जो बीना दवा, इंजेक्शन और सरजरी के हमारे समस्या को मिटा सके और वो कॉंसेट हमारे बीच में है अब बस इजाजत है तो उससे ज्यादा से ज्यादा इस्तमाल की और सबसे बड़ी बात ये कि वो फोन रोप से प्राकृतिक पद्धतियो से लेस है जिसका इस्तमाल कर हम लंबे समय तक सौष्ट रह सकती हैं दोस्तों आज के कारिकरम में बस इतना ही मुलकात करते हैं आपसी दूसरे कारिकरम में किसी और रोचाक जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार